हाय एवरीवन, आज हम लेकर आए हैं सिर्फ 10 मिनट में बनने वाला instant dessert की रेसिपी। ये देखिए कितना क्रीमी दिख रहा है। अब हम रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले Bread Slices के ब्राउन वाले पार्ट्स को एक सीजर या नाइफ की हेल्प से कट कर लेंगे। कट करने के बाद ये जो लास्ट का पार्ट है, इसमें जो एक्स्ट्रा ब्रेड्स हैं इसको बिल्कुल शेप में ऐसे कट कर लेंगे। ऐसे ही सारे Bread Slices के ब्राउन पार्ट्स को कट कर लेंगे। ऐसे ही कट करके एक प्लेट में रखते जाएंगे और एक बोल में हम लगभग one by third cup custard powder add करेंगे और इसमें वन कप मिल्क ऐड करके इसको बिल्कुल बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। मिल्क हमने नॉर्मल लिया है, ना गर्म ना ठंडा। लगातार मिक्स करते रहेंगे ताकि इसमें कोई लम्प्स ना रह जाए। ये देखिए अब ये बिल्कुल लम्प्स फ्री हो गए और इसे साइड में रख देंगे। आगे के प्रोसेस को देखेंगे। एक कढ़ाई या पैन में हम लगभग टू कप मिल्क ऐड करेंगे। मिल्क जब बिल्कुल बढ़िया से बॉईल होने लगे तब एक बार हम इसको चला लेंगे। अब हम फ्लेम को मीडियम या लो कर देंगे। मिल्क बॉईल होना स्टार्ट हो गया है। अब इसमें कस्टर्ड और मिल्क का मिक्सचर ऐड करेंगे। एक साथ हमने जितना मिक्सचर बनाया है उसको ऐड कर देंगे। हम इसे तभी ऐड करेंगे जब दूध बिल्कुल बढ़िया से बॉईल हो जाए। अब हम फ्लेम को मीडियम रखेंगे और इसे बॉईल होने देंगे। बीच-बीच में चलाते रहेंगे। बीच-बीच में चलाते हुए जब ये हल्का बॉईल होना स्टार्ट हो जाए तब इसमें हम Sugar ऐड करेंगे। हम Sugar पहले नहीं ऐड करेंगे। अब ये हल्का हल्का बॉईल होना स्टार्ट हो गया है। इसमें हम टेस्ट के अकॉर्डिंग Sugar ऐड करके दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम पे कुक करेंगे ताकि ये हल्का सा थिक हो जाए और बीच-बीच में हम इसको लगातार चलाते रहेंगे। जब ये कुक हो जाए तब इसमें हम बारीक कटे हुए बादाम के स्लाइसेस ऐड करेंगे। आप इसमें कोई भी Dry fruits ऐड कर सकते हो जो आपको पसंद हो। ऐड करके एक बार इसको चला लेंगे। ये देखिए अब मिक्सचर बिल्कुल बढ़िया से कुक हो गया है। अब हम फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे बिल्कुल ठंडा कर लेंगे। आप चाहें तो हल्का ठंडा होने के बाद आप इसे Freeze में भी रख सकते हैं। इसे बिल्कुल बढ़िया से ठंडा कर लेंगे। ठंडा होने के बाद अब हम आगे के प्रोसेस को देखेंगे। एक बोल में हम लगभग three tablespoon milk cream add करेंगे। आप अमूल क्रीम भी ले सकते हैं। और इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग Sugar powder ऐड करेंगे। एक बार हल्का सा मिक्स कर लेंगे। उसके बाद अब इसमें हम मिल्क ऐड करेंगे। मिल्क ऐड करने से ये बिल्कुल बढ़िया से मिक्स हो जाएगा। हमें Milk Cream को बिल्कुल ताज़ा ही यूज़ करना है, पहले का यूज़ नहीं करना है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसे हमें Bread Slices पे ऐड करना है। Bread Slices पे ऐसे ऐड करने के बाद बिल्कुल बढ़िया से इसको फैला लेंगे। बिल्कुल पतला। आप मलाई अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा ऐड कर सकते हो, जैसा आपको पसंद हो।
बिल्कुल बढ़िया से ऐसे स्प्रेड कर लेंगे। अब दूसरी ब्रेड स्लाइस को इसके ऊपर ऐसे रखेंगे। आप चाहें तो बीच में Dry fruits भी ऐड कर सकते हो। रख के प्रेस कर लेंगे। अब इसे फोर पीसेस में कट करेंगे। हम इसे फोर पीसेस में कट कर रहे हैं। आप अपनी अकॉर्डिंग किसी भी तरह से कट कर सकते हैं। ये देखिए। और एक छोटी सी कढ़ाई या बोल में हम मिल्क ऐड करेंगे। हमने नॉर्मल मिल्क लिया है, इसमें हम Sugar powder ऐड करेंगे। हम इसे गर्म मिल्क में नहीं बनाएँगे। Sugar powder ऐड करने के बाद स्पून से बिल्कुल बढ़िया से मिक्स कर लेंगे और इसे तब तक मिक्स करेंगे जब तक Sugar मिल्क में बिल्कुल इक्वली ना मिक्स हो जाए। अब हमने जो ब्रेड के स्लाइसेस कट की है, उसको हम ये मिल्क और Sugar के मिक्सचर में ऐसे ऐड करेंगे और तुरंत ही हम इसको बाहर निकाल लेंगे। ज़्यादा देर तक मिल्क में नहीं छोड़ेंगे, नहीं तो ब्रेड सॉफ्ट होके टूट जाएगा। तुरंत निकालने के बाद ऐसे ही पूरा करते रहेंगे और इसको ऐसे ऐड करेंगे। आप इसे अपने अकॉर्डिंग किसी भी तरह से प्लेट में रख सकते हो। और ये कस्टर्ड के मिक्सचर को एक बोल में ऐसे निकाल के अब हम इसमें स्प्रेड करेंगे। पूरे ब्रेड स्लाइस को पूरा मिक्सचर से ऐसे कवर कर लेंगे ताकि ब्रेड ना दिखे। ऐसे ही पूरा सजा लेंगे। हम इसमें खूब सारे कस्टर्ड का मिक्सचर ऐड करेंगे। ऐसे ही पूरा कर लेंगे। ये देखिए, ऊपर से चॉप्ड किए हुए पिस्ता से टॉपिंग्स करेंगे। आप इसमें अपने अकॉर्डिंग कोई भी Dry fruits ऐड कर सकते हो या आप इसमें बिना Dry fruits के भी बना सकते हैं। ऐसे ही पूरा बीच में ऐसे रखेंगे ताकि ये देखने में भी बढ़िया दिखे। आप चाहें तो इसको तुरंत भी सर्व कर सकते हैं या आप इसे फ्रीज में रख के चाहे जब सर्व कर सकते हैं। ठंडा होने के बाद ये और भी Tasty लगता है। फोर INGREDIENTS में बना हुआ Tasty dessert बनकर तैयार है। अगर आपको हमारी रेसिपीज अच्छी लगती हैं तो please like, comment and share करें और हमारे अगले वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.